आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो, आज का क्वेश्चन पूछा गया है कि गिवन स्पीसीज में किसका मैक्सिमम आयोनाइजेशन एनर्जी होगा, मतलब किसमें से यदि हमें एक इलेक्ट्रॉन निकालना है तो सबसे ज़्यादा एनर्जी लगेगी। तो ये ऑप्शन जो हमारा दिया गया है वो ऑक्सीजन पॉजिटिव है, बी नाइट्रोजन, सी ऑक्सीजन और डी सोडियम। तो सोडियम का इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन देखें तो थ्री एस वन, इसमें से इलेक्ट्रॉन निकालना काफ़ी ईजी है। तो इसका क्या होगा, लोवेस्ट आयोनाइजेशन एनर्जी, क्योंकि ये एक इलेक्ट्रॉन निकालते ही क्या करेगा, नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन अटेन कर लेगा नियॉन का, तो इसका लोवेस्ट होगा। अब बात करते हैं इन तीनों स्पीसीज में, तो नाइट्रोजन का क्या होता है, टू पी थ्री, तो ये क्या है, हाफ फिल्ड है, इस वजह से ये स्टेबल है, तो इसमें आयोनाइजेशन एनर्जी इसका ज़्यादा होगा क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन लूज नहीं करना चाहेगा क्योंकि ये स्टेबल है। ऑक्सीजन की बात की जाए, टू पी फोर इसका इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन होगा लास्ट में, तो ये क्या होगा, ना तो हाफ फिल्ड है ना कम्प्लीटली फिल्ड, तो उसका आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होगा, नाइट्रोजन से थोड़ा कम होगा क्योंकि ये थोड़ा आसानी से आयोनाइज हो जाएगा। तो नाइट्रोजन का आयोनाइजेशन एनर्जी ज़्यादा होगा ऑक्सीजन के कंपैरिजन में, और ऑक्सीजन से भी आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होगा, कम होगा सोडियम का। अब ऑक्सीजन पॉजिटिव को देखते हैं, इसका इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन यदि देखें, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर एट होता है, तो टू पी फोर लास्ट में आएगा, पर एक इलेक्ट्रॉन ये लूज कर चुका है, तो इसका क्या होगा इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन टू पी थ्री। तो टू पी थ्री होने के कारण ये क्या हो गया, हाफ फिल्ड हो गया। हाफ फिल्ड होने के कारण ये क्या हुआ, स्टेबल हुआ, और साथ ही साथ इस पर क्या है, पहले से एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज है, तो इसमें से यदि हम एक और इलेक्ट्रॉन निकालते हैं तो क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन टू पॉजिटिव, तो ये पहले हाफ फिल्ड स्टेबल से क्या होगा, अनस्टेबल हो जाएगा, और साथ ही साथ इस पर क्या है, पहले से पॉजिटिव चार्ज है क्योंकि इसका न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज कर गया है। न्यूक्लियर चार्ज क्या हो गया, इंक्रीज कर गया है, तो न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज कर जाने के कारण ये क्या होगा, और टाइटली बाउंड करके रखेगा रिमेनिंग इलेक्ट्रॉन्स को। जैसे पॉजिटिव चार्ज आया तो उसके पास क्या हुआ, आठ प्रोटॉन और सात इलेक्ट्रॉन। अब ये सात इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, और टाइटली बाउंड करके रखेगा एज कंपेयर टू नाइट्रोजन, जहाँ पे कि सात प्रोटॉन और सात न्यूट्रॉन है, सॉरी सात इलेक्ट्रॉन। तो इस वजह से यहाँ पे क्या होगा, यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकालना और ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे प्रोटॉन्स, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स ज़्यादा है, मतलब न्यूक्लियर चार्ज यहाँ पे ज़्यादा है। तो इस वजह से सबसे हाई आयनाइजेशन एनर्जी होगा हमारा ऑक्सीजन पॉजिटिव के केस में। तो हमारा सही आंसर क्या होगा, ऑक्सीजन पॉजिटिव यानी कि ए। तो पॉजिटिव का सबसे ज़्यादा आयनाइजेशन एनर्जी, फिर नाइट्रोजन का, फिर ऑक्सीजन का, फिर सोडियम का सबसे कम। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।